जाए हिन साथ यो बेलकम टू सेल्फ इस्टेटी के लासे स्वेश सुमिच जैन यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज हम विभिन अवस्ताओं में साहिरिक बिकास इबम गामक बिकास की बारे में पढ़ेंगे ठीक है हमारी जो बाले बिकास की नरंतर चल रही है विस्तरे तद्धेन जो हम चल रहा है उसी में हम आगे पढ़ते हुए हमारा ये पार्ट तीन है बाले बिकास से तो हमें पढ़ना है विभिन नवस्ता में साहिरिक बिकास इबम गामक बिकास की रूप में ठीक है बहुती अच्छी सरल भासा में बिलकुल एकदम जो है अच्छे से हम समझेंगे इसको साइरिक बिकास के छेतर समझो सबसे पहले तो साइरिक बिकास के छेतर कौन-कौन से अगर आप से पूछा जाएगा कि निमने मैं से बताएगा कौन सा साइरिक बिकास का छेतर नहीं है त नेक्स्ट आपका क्या होगा अंतह स्तरावी गरंथियां ये सभी क्या होगी सारीरिक विकास की छेत्र माने जाएंगे सभी को अच्छे से याद करने है ठीक है अब सारीरिक विकास की हमें विवस्थाइं देखनी है ये सारीरिक विकास की विवस्थाइं एक सारीरिक विकास स सरीर किरियातमक विकास नहीं आप देखते कि भार बाड़ता है लंबाई बाड़ती है विक्तिक चिरुषा मस्तिस्क बड़ता है ठीक है मास्वेसियां और दांत इन सबी का जो विकास होगा वो सायर किर इसमें बेकास हो रहा है तो ये सरीर कुरियात्मक बेकास के अंतरय अगर को आता तब आपको तंतरी का तंतर हिर्दाइवा परिवहन दंतर स्वासंत दंतर पाचद दंतर ये सब पता होनी चीए ठीक है और सारी रिक बिकास के अंदर जो आएंगी बे ये आएंगी तो यह चीज याद होनी चाहिए ठीक है यहाँ से question पूछ गए MPTAT 2011 में यह पूछा गए यहाँ पर देखो सैसा वस्ता में सारी रिक बिकास सैसा वस्ता में सारी रिक बिकास देखो जन में से तीन वर्स जन में से तीन वर्स में कैसा होता है अतियंत तीब्र गती से विकास होता है यह चीज हमें समझ दी है और देखो तीन वर्स से छे वर्स आपको पता है सैसा वस्ता का जो काल माना जाता है जन में से लेकर 6 वर्स तक का, कल क्या माना जाता है सेयसा वस्ता, अधिकांस बिद्वान यहीं मानते कुछ बिद्वान 5 वर्स तक मानते हैं लेकिन सेयसा वस्ता में साइरेक जो विकास होता है, जन्म से 3 वर्स तक जो होता वो अत्य देख तीब्र होता है और 3 से 6 वर्स होता हट्डियां कितनी होती हैं कितनी हट्डियां भार कितना होता है तो बालक का भार होता है 7.1 पॉंट है या 3.2 किलोग्राम, या बालिका का 7.1 पॉंड या फिर तीन किलोग्राम यह चीज़ आपको पता होने चाहिए ठीक है साथ या आठ ऐसे माना जाता है तो लेकिन 7.15 और एक पांच जो आपको है ये है ठीक है लंबाई की बात करें तो लंबाई बालिका सामत है बालकों से एक बटे दो इंच छोटी बालक बाली का पचास इंक्याउन सेंटीमीटर या 20 सेंटीमीटर जो है लगभाग ठीक है ये चीज देखना है मास पेसियां देखो सरीर के कुल भाग का 23 पृतिसत कुल भाग का 23 पृतिसत मास पेसियां होती है एक नवजास चीजसू की बात हो रही है यहाँ पर और नेक्ट देखें सिर्वा मस्तिस तो सरीर के कुल लंबाई का 1 पटे चार भाग यानि की 350 ग्रम अगर आप से पूछा जाए कि मस्तिस का भाग कितना होता है तो 350 ग्राम होता है मतलब सरीर के कुल लंबाई के कितने बटे भाग होता है तो एक बटे चार भाग होता है यहाँ से पैस जो है आपके कई प्रश्ण बन सकते हैं तो एक एक चीज यहाँ से आपको समझनी है दोस्तो अगर वीडियो आपका तनक भी फायदे मन्द है तो वीडियो को लाइक जरूर करें जन्म के समय भार होता है साथ से 8 पाउंड ठीक है छे माहे में दुगणा और एक बट्स में तिगणा आप से पूचा जाता है एक नोजास शिसू का छे माहे में जो भार होता है तो कितना हो जाता है दुगना हो जाता है एक साल में कितना होता है एक बर्स में तिगना हो जाता है यह सबी आपको फैक्ट जो है याद रखना है लंबाई देखो जन्मे के समय में पचास से इंक्याउं सेंटिमीटर इसकी लंबाई होती है एक ब मस्तिस्क सिर्वा मस्तिस्क में देखो यें CERT पर आधरत इनोटस हैं सभी लोगों को सिर्वा मस्तिस्क जो है जन्म के समय सरीर के कुल लंबाई का एक बटे चार बाग ठीक है भार जन्म के समय 350 किलो ग्राम होता है छे वर्स में 1 किलो और 250 ग्राम है ना ये सभी को याद रख आपनी ने काई की मस्तिस की की तो 6 बर्स में जो मस्तिस का भार होता है वो कितना होता है एक किलो 250 ग्राम अगर आप से पूछा जाएं कि एक बालक का जो है सैसा वस्ता के अंतमे या 6 बर्स में भार कितना होता है तब आपका उत्तर होगा एक किलो 250 ग्राम जन्म के समय कितना ह दोस्तों वो आप सभी को बहुत बढ़िया तरीके से याद रख लिने हैं पाउंड पी पूँचा जाता है जन्म के समय बालक का भारक इतना होता है एक पूँचा जाता है एक कई परकार से प्रस्षन पूँचे जाते हैं सबी को याद रख लीना है और कमेंट के माद्धियम से बता देना कि आपको वीडियो के ऐसा लगा और भी हम इसका पूरा सलेवस आपको करवाएंगे है ना जन्म के समय नहीं होते क्या दांत छह या साथ में माहें में दूद के दांत निकलते हैं अगर आप से पूछा जाए हैं वो 270 होती है कौमल तथा लचीनी ठीक है निर्मार की बात करें तो जो है हड्डियों का जो निर्मार केल्सियम फासपोर से मुखनिच पदार तस्तिकण की प्रिकरिया तो इनसे होता है हड्डियों का निर्मार ये चीज आपको याद रख लीने है ठीक है जन्म के समय आ एक बेकास का सुरूप देखो 6-9 वर्स संचैकाल 6-9 वर्स का जो समय माँ जा जाता है वो संचैकाल माना जाता है ठीक है याद रख लेना है ना और जो है बेकास तीबर गती से होता है ये चीज आपको याद रखनी है है ना 9-12 वर्स परिपाक काल कहा जाता है ये दोनों अगर आपसे पूचा जाएगा बाल्य आवस्ता में 6-9 वर्स का काल क्या कहलाता है तब आपको पता होने चाहिए संचाय काल फिर 9-12 वर्स का परिपाक काल कहलाता है ठीके 9-12 विकास धीमी गती से परंतु द्रनता की और उनमुक्त होता है जैसे हमने सैसा वस्ता में पढ़ा इयासे प्रंता की और उनमुक्त होता है तो यह बाल्य आवस्ता के बारे में आप साहिडिक बेकास के स्वरूग को हम देख रहे हैं तो एक एक चीज जो एक एक फैक्ट आपकी परिक्षाओं में आते हैं उन फैक्तों को हम बहुत बढ़िया तरीकी से देख रहे हैं दोस् बाले वस्ता में 12 वर्ष की ओमर तक ये चीजज़ आपको याद रखने हैं। लंबाई धीमीगती से बढ़ती है बाले वर्ष की यंदे तक 655 पन रिंचो जाती हैं। याद रखो हड़्डियां बाले वस्ता की यनते तक 270 से बढ़ कर 350 हो जाती हैं। अगर आपसे पूचा जाए कि बाले अवस्ता की अंते तक जो एक बालक की हड़िया होती है वो कितनी होती है तो यह 350 तक पहुच जाती है ठीक है बात करें दांत 6 वर्स तक दूद के दांत गिरना तथा स्थाई दांत निकलना प्रारम हो जाता है 12 वर्स की अंते तक सभी 24-28 इसे स्थाई दांत निकल आती है यह चीज भी याद रख लिनी है अंगला देखें सिर मस्ते सरीर के कुल भार का 95% जो है इसका होता है ठीक है याद रख लिना है और मास पेसियां सरीर के कुल भार की 35% होती है तो यह चीज सभी को याद रख लिनी है ठीक है बहुत बढ़ एक सोरावस्ता है ठीक है अब देखेंगे हम देखो लंबाई में क्या होती है तीबर ब्रद्धी होती है लंबाई में तीबर ब्रद्धी और बालिका की जो है सोला बर्स तक ब्रद्धी होती है यह देखो आपने ब्रद्धी पढ़ी होगी और बिकास भी पढ़ा होगा ठीक बालिकाओं की है ना याद रख लिना है और बालक की देखो बालक की अठारा वर्स के बाद भी ब्रद्धी है ना तो ये चीज़ आपको याद रखने नहीं है ठीक है ये अठारा वर्स तक होती है तो दोस्तों है यहाँ पर देख लिया क्या देख लिया किसोरा वस्ता में कि जो तीब्रे लंबाई में ब्रद्धी होती है बालिकाओं की जो होती है वो 16 वर्स में होती है बालक की जो होती है वो 18 वर्स के बाद भी होती है हड्डियां इसमें अस्त्रीकण की प्रिक्रिया पूर्ण हो जाती है मास पेसियों की बात करें तो कुल सरीर के 45% मास पेसियां होती है ठीके अन्य बेकास की बात करें तो ग्यानिंद्रियों एवं कामिंद्रियों का बेकास हो जाता है आवाज में परिवर्तन होने लगता है ठीके और यहाँ पर देखें सिरोवा मस्तिस्क का बेकास किस में किसोरा वस्ता में तो ये किसोरा वस्ता है और किसोरा वस्ता के बारे में इतनी सारी जानकारी आपको याद रख लेनी है ठीक है याद रखना है कि बालिकाओं का जो है लंबाई 16 वर्स तक होती है बालकों की 18 वर्स के बाद भी ब्रद्धी होती है है ना तो ये सारी क सारी जो चीजें है मस्तेश का भार 12-1400 ग्राम हो जाता है है ना ये चीज आपको पढ़नी है ये ही चीजे महत्पूर्ण है जो आप से पूँची जाती है ना कि आप बिस्तित रूप से बहुत सारा पढ़ लेते हैं वो कोई फाय देका नहीं है आप मैन मैन पॉइंट को प्रभावित करने वाले कारक देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले हम साइरिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक देखो क्या कारक हैं इस साइरिक विकास को कैसे प्रभावित कर रहे हैं देखो सबसे पहले तो है भोगल एक परिस्तितियां ये भोगल परिस्तितियां स अंसानुक्रम भी साहिरिक विकास को प्रभावित करता है, बातावरन भी साहिरिक विकास को प्रभावित करता है, पोस्टिक भोजन भी करता है, परिवार की इस्तिती भी करता है, निद्रा वा विस्त्राम भी साहिरिक विकास को प्रभावित करती है, तब नियमत जो दिन चर ये कौन सा साईर एक विकास को प्रभावित करने बाला कारक नहीं है तब आपको एक अन्य प्रस्ण दिया जाएगा अन्य बिकल्प दिया जाएगा तब आपको बताना होता है ठीक है next देख लेते हैं सैसा वस्ता में गत्यातमक विकास देखो दोस्तों गत्यातमक विकास क्या है देखो इस्थूल गत्यातमक और सूक्ष में गत्यातमक दो प्रकार की गत्यातमक विकास होती है एक तो इस्थूल और एक सूक्ष में है ना इसके अंत्रगत घुटनों के बल चलने खड़े होकर चलने ऊपर चलने तत्त दोड़ने जैसी करिया होती हैं ये सूख्ष्म गत्यात्मक विकास हैं सूख्ष्म गत्यात्मक विकास में इसके अंतरगत कपया नबस्तूओं को पकड़ना पुस्तक के प्रस्टों को पलटना बटन तथा जिप लगाना ड्राइंग करना लिखना जैसी करी आएं ये होती है सूख्षम गत्यात्मक बिकास ठीक है तो इस से ऐसा वस्ता में हमने देख लिया कि इस तुल गत्यात्मक बिकास के अंदर गत्य यह आती है और सुक्ष्म गत्यात्में बिकास के अंदर गत्य अब यह आती है थे चीज़ आपको याद रखनी है इसके बारे में हम थोड़ी सी और देखेंगे परिक्षा उपियों की कुछ महत्पूर्टत हैं वो जानेंगे पहली बारे तो है ना सूक्ष्म गती कोंसल है तो सूक्ष्म गती कोंसल क्या अगर आप से पूँचा जाता है कि सूक्ष्म गती कोंसल क्या है तब आपका उत्तर होने चाहिए लिखना सूक्ष्म गती कोंसल है नौजास इसू का भार होता है तो साथ पाउंड होता है ठीके साहिरिक विकास का चेतर है तो इस नायू मंडल है साहिरिक विकास का चेतर क्या है इस नायू मंडल है ठीक है हमने साहिरिक विकास के विविन चेतर देखे थे देखे थे न सभी ने हाँ तो वो चीज़े यहाँ पर पूची गई यह बेवहार का करना पक्षाता है सीखनी के गतिक चेतर में है न गत्यात्मक बिकास में देखो, गत्यात्मक बिकास का अर्थ क्या है, मास पेसियों पर नेंतरन, मास पेसियों पर नेंतरन क्या कहलाता है, गत्यात्मक बिकास कहलाता है, यह चीज सभी को समझ नी है, इस थूल गत्यात्मक, सुक्ष्म गत्यात्मक, ठीक है, बड़ी पेसियों पर नेंतरण, छोटी पेसियों पर नेंतरण, सभी को याद रखने हैं, सुक्ष्म गत्यात्मक में क्या होता है, छोटी मास पेसियों पर नेंतरण, और बड़ी मास पेसियों पर नेंतरण, यह सभी को याद रखने हैं, ठीक है, और यहाँ पर हमने उसी के बारे में देखा, लेकिन ये चीज़ याद रखने है गत्यात्मक बेकास क्या है तो मास पेसियों पर नेंतरन गत्यात्मक बेकास कहला था ठीक है आंगे देखेंगे यहाँ पर जो हमने देखा कि स्यसावस्ता में गत्यात्मक बेकास जो होता है स्थूल गत्यात्मक और सूक्ष में गत्यात्मक ठीके इसके अंदरगत गोटनों के बाल चलने खड़े होकर चलने उपर चलने यह क्या है स्थूल है ठीके और इस सूक्ष में ह आरंबिक बाल लियावस्ता काल क्या माना जाता है, सबी लोग बताएंगे, है ना, गत्यात्मक बिकास देखो, इस थूल गत्यात्मक और सूक्ष्म गत्यात्मक, इसके अंतरकत दोड़ना, उचलना, रसी कुंदना, छला गूमनाना, है ना, तीपहिया, साइकल चलना, गेंद फैकना तथा, पकड़ना जैसी करियां आती हैं, तो अगर आपसे एक क्वेस्चन पूछा जाएगा, कि एक बालक गेंद फैकता है, एक बालक गेंद फैकता है, यह जो है आरंबिक बाल लियावस्ता में, किस बिकास को दरसाता है, तब आपका उत्तर क्या होगा, एक बालक जब गेंद फैंकता है तो यह आरंबिक वाल लिवस्ता में जो है इस थूल गत्यात्मक विकास को दर साता है यह चीज पीछा जाएगा ठीक है है ना और यहाँ पर भोजन करना कपड़े पहनना तयार होना लिखना नकल करना आदी यह सुक्ष्म गत्यात्मक कहलाती है तो यह यहां से question वनती हैं दोस्तों आप लोग बिस्तरित पढ़ती हैं लेकिन हमें जो मैन चीज आपको पढ़नी चाहिए वह चीज आप नहीं पढ़ते हो ठीक है तो बहुत चीज यहां से पढ़ना चालू करो और पूरे के पूरे वीडियो देखो पिछले वीडियो देखो आं पूरे कागच के समान होता है जिस पर अनुभव लिखा जाता है याद रख लेना को जान लौक महुदय ने कहा है मानसिक विकास 15-20 बर्स की आयू में अपनी उच्चितम सीमा पर पहुंच जाता है एक इस ने कहा है बुड़ बर्थ ने कहा है यह चीज भी आपको याद र इपोर्टेंट फैक्टों पर हम चल्चा करते हैं हैना यहाँ पर मानसिक विकास की पक्च हमें देखना है तो मानसिक विकास की पक्च आपसी क्वेस्चन यहां से बनता है निम्न मैं से बताईए कौन सा मानसिक विकास का पक्च नहीं है या फिर है इस परकार से तो आपको चमता मानसिक बिकास का पक्ष है, संग्यानात्मक सक्तियां ये भी मानसिक बिकास की पक्ष है, अबलोकन मानसिक बिकास का पक्ष है, प्रत्य निर्मान मानसिक बिकास का है, संबेदन, सीलता, ध्यान और इस्मर्ण, इस सारे की सारे मानसिक बिकास की पक्ष है, इन बिकास की पक्चों को आपको याद रख लिए ना है Question यहीं से बनता है पूच्छा जाएगा कि निमन में यसे कौसा मांसिक विकास का 5000 नहीं है तब आपको बताना होता है ठीक है? सबी लोगों को इसी प्रकार से याद रख लिए मांसिक विकास का पक्च कौसा है और साहीर एक बिकास का पक्ष कुन सा है ये चीज़ नहीं याद रखनी है ठीके सेहसा वस्ता में मानसिक बिकास देखेंगे अब हम ठीके सेहसा वस्ता में मानसिक बिकास किस पिरकार से होता है है ना यहाँ पर देखो सेहसा वस्ता में मानसिक बिकास है ना पहला सब्ता है छीकना, हिचकी लेना, दूथ पीना, हाथ पे रहलाना, रोना, चौकना अगर आप से पूचा जाएगा छीकना ये किस अवस्ता में होता है तो पिर्थम सब्ता है में होने लगता है बच्चा छीकने लगता है हिचकी लेने लगता है है ना पहला महिना चिलाना पकड़ने की चेस्टा करना ये पहले महिने में होने लगता है चोथे से छे महिने में सब बेंजनों की ध्वनिया करना आवाज का अनुक्रण करना ये चोथे से छे महिने में होने लगता है एक बच्चा आवाज का अनुक्रण करने लगता है तब आपका उत्तर क्या होगा छे महीने में चोथे से छे महीने में ठीके हाँ और साथ से नो महीना गोटने के बल चलना सहारी से खड़े होना अब आपसे पूचा जाए अगर कि एक बच्चा सहारी से खड़े होने लगता है कितने महिने में, सास से नो महिने में, भुटने के भर चलने लगता है सास से नो महिने में, बोलने का अनुकरन करना, कारियों के अनुकरन का प्रयास करना, ये दस माह या एक वर्स में होने लग टीखे और चार बर्स में दस्तक गिंती अक्षर लेखना बस्तुओं को करम में रखना यह होने लगता है रंग पहचानने लगता है और नाम लखने लगता है यह 5 बर्स में क्रिया होती है ally है जो आप से पूच्छी जाती हैं वह हमें पढ़नी है दोस्तों है अब बाले अवस्ता में मानसिक बिकास देखेंगे, यहां पर हमें जानना है, बाले अवस्ता में मानसिक बिकास क्यांसी होता है, देखो सबसे पहले, बाले अवस्ता में मानसिक बिकास, छे वर्स में देखो, छे वर्स से मानी जाती है, बाले अवस्ता, मानसिक बिकास क्यांसी हो जटिल वाक्यों की प्रियोग का प्रयास करना, यह हो जाता है 7 वर्ष में, ठीक है? 8 वर्ष में, छोटी कहानीव कविताओं को याद करना, सरल समस्यां को हल करना, यह 8 वर्ष में आ जाता है नेक्ष देखो 9 वर्स में देखो दिन समय तारीक बर्स सिक्कों का ग्यान 9 वर्स में हो जाता है एक बालक को सिक्कों का ग्यान किते वर्स में होता है तब आपका उत्तर होगा 9 वर्स में दिन तारीक का ग्यान कब होता है तो 9 वर्स में होता है जोड गुडा गुडा भाग का ग्यानकाव होता है तो 9 वर्स में होता है दृत गती से बोलना ये 10 वर्स में देनेक जीवन के कार स्वेम करना 10 वर्स में तरक जिग्यासा निरीक्षण सकती का बिकास 11 वर्स में सभी को याद रख लिना है है ना ये क्वेस्चन पूछा जाता है एक बच्चा किस वर्स की उम 12 वर्स में, तो ये सारी की सारी चीज़ें आपसे पूची जाती है, जो यहाँ पर दे रहे हैं, वो फैक्ट आपसे पूची जाती है, ठीक है, अब हमें देखना किसोरा वस्ता में मानसिक बिकास, तो मानसिक योगताओं में ब्रधी, सबसे पहले हम क्या देखेंगे, किसोरा का विकास कलपना सकती का विकास इसमण सकती का ये बुद्धी का विकास यहाँ पर हो रहा है ठीक है तो मानसिक एक गुता का अब रद्धी हो रहा है रुचियों में विकास सीखने की चमता हो रहा है और बुद्धी में विकास हो रहा है ये चीज़ आपको समझ रहे हैं ठीक परिवार की आर्थिक इस्तिती, माता-पिता की सिक्षा तो ये जो हैं तत्थ मानसिक बेकास को प्रभावित करने वाली कारक होती है अब दोस्तों हमें अंगले के पॉइंट में परिक्षा उप्योगी कुछ महत्पूर्ण तत्थ पढ़ना है जो हम अंगले वाले वीडियो में पढ़ेंगे आपको ये वीडियो क्यांसा लगा? लाइक करके बताना और सेयर कर जरूर करना उसके पहले तीन दो पार्ट आपके अप्लोड हो चुके हैं ये तीसरा पार्ट है तो पूरे के पूरे पार्ट अगर आपने करम से देख लिए तो ये ऐसे अनियकों प्रस्न हैं जो आप कभी गलत करके नहीं आएंगे तो ये वीडियो कैसा लगा? जब जरूर कमेंटर बताएंगे ठीक है? वो वीडियो को लाइक और सेयर करना परियावरान और से समानदित बहुत सारी वीडियो अपलोड है पिले लिस्ट ज़रूर देखें ठीक है? परियावरान और आपकी संसिके Oprah किस समानदित भी आपकी वीडियो मैं ने अफलोड किये हैं गलत प्याड़ों गौजी से समाधित कियें तो सभी वीडियो को प्ले लिस्ट में जाकर करें देखें दोस्तों आज के वीडियो के लिए वस इतना ही जय हैं